गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम जीके में chapter number sixty one reasoning brain teasers का ये पढ़ने जा रहे हैं। बट बच्चों, इस चैप्टर में आपको कुछ पिक्चर्स दी हुई हैं, दो पार्ट में ए और बी इसमें find the odd one out तो हर पार्ट में आपको चार चार पिक्चर्स दी हुई हैं। आपको आइडेंटिफाई करनी है कि कौन सी एक पिक्चर उनसे तीनों से अलग है। जैसे ऑड वन आउट वर्ड्स में करते हैं ना, ये पिक्चर्स में है। ऐसे ही बी में है ड्रॉ the next figure आपको तीन फिगर्स तो बताए हुए हैं एक सीक्वेंस में तो आपको बताना है कि नेक्स्ट फोर्थ ब्लॉक में कौन सा फिगर आएगा। तो आपको मैं ये इसकी पिक्चर दे, भेज रही हूँ, आप इसको देख लीजिए और इसे अपनी बुक में कर लीजिए। अब आगे है चैप्टर नंबर सिक्सटी टू ये कॉमन सेंस जनरल क्वेश्चन है, बहुत ही इंटरेस्टिंग जैसे आप पजल्स खेलते हैं, उसी टाइप में है, थोड़ा दिमाग लगाकर इसका आंसर सोचना पड़ेगा। जैसे number one A is the father of B but B is not the son of A how are A and B related कि ए जो है वो बी के पिताजी हैं, लेकिन जो बी है वो ए का बेटा नहीं है। तो ए और बी का रिलेशन क्या है? अब बताओ, पिताजी हैं लेकिन वो बेटा नहीं है तो फिर कौन हुई? बेटी हुई। B is A's daughter. Number two, name four mammals the name of which end in X. आपको ऐसे चार मैमल्स के नाम बताने हैं जिनके नाम के एंड में एक्स आता हो, जैसे ऑक्स, आईबैक्स, लाइबैक्स और oryx. Number three, name four flowers the name should not exceed five letters and should end in the letter Y. आपको ऐसे चार फूलों के नाम बताने हैं जिनके जो स्पेलिंग्स है वो पांच वर्ड से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और इनके एंड में वाई आना चाहिए। तो फ्लावर्स के नाम देखिए, lily, poppy, daisy and pansy. Question number four, ये थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा क्वेश्चन है, जरा ध्यान से सुनिए। X is my father's sister's only brother's wife's daughter's grandfather's only son. How is X related to me? X जो है वो मेरे पिताजी की बहन के भाई की पत्नी की बेटी के दादाजी के इकलौते बेटे हैं। अब देखो, पिताजी की बहन बुआ, बुआ के भाई कौन हुए? पापा, पापा की पत्नी मम्मी, मम्मी की बेटी, उनके दादाजी यानी मेरे दादाजी का इकलौता बेटा यानी मेरे पिताजी, तो कौन हो गए? X is my father.
How identical glasses are filled to the brim with water. One has a piece of wood floating in it. Which glass is heavier? दो ग्लासेस में किनारों तक पानी भर दिया है, एक ग्लास में एक लकड़ी का टुकड़ा तैरने के लिए डाल दिया। तो आप बताइए कि कौन सा ग्लास हैवी होगा? कोई भी, दोनों का सेम ही वेट होगा क्योंकि लकड़ी ने पानी का स्थान ले लिया है। Number six, if there is a fire in the house caused by short circuit, which is which of these should you do immediately? अगर किसी घर में शॉर्ट सर्किट यानी लाइट के कारण आग लग जाती है तो आपको तुरंत क्या करना चाहिए? Pour water on the fire, कि आग पर पानी डालना चाहिए। स्विच ऑफ द मेंस, कि सारे स्विच जो हैं वो ऑफ कर देने चाहिए। Pour sand on the fire, कि मिट-, आग पर मिट्टी डालनी चाहिए। इसमें बी और सी दोनों ही आएँगे। पहले तो हमें सारे जो स्विच हैं वो ऑफ कर देने चाहिए फटाफट से और जलती हुई आग पर मिट्टी डालनी चाहिए। पानी कभी भी नहीं डालना चाहिए क्योंकि पानी डालने से करंट पकड़ेगा। Number seven, which is safer to use a tea cup, a thick walled one और अ थिन वॉल्ड वन? कि एक थिक वॉल वाला कप या एक थिन वॉल वाला कप, दोनों में से सेफर कौन सा है? Thin walled cup. क्यों? क्योंकि जो थिक वॉल्ड कप होते हैं उसमें जो गर्मी होती है, हीटिंग होती है, वो एक, एक तरीके से एक साथ नहीं फैलती, अनइवेंचुअली फैलती है, जिसके कारण वो कभी भी क्रैक हो सकते हैं। Number eight, will curd set faster in winter in in an ordinary vessel और इन अ कैसरोल? आपको मालूम है कि गर्मियों में दही जल्दी जमता है बजाय सर्दियों के, लेकिन सर्दियों में अगर हम दही को कैसरोल में जमाते हैं तो वो बहुत जल्दी जमता है क्योंकि कैसरोल बहुत गर्म होता है। Number nine, there are two tigers, one facing north and the other facing south. They are drinking water from the same stream. How is this possible? दो शेर हैं, टाइगर्स हैं, एक का फेस नॉर्थ में है, दूसरा का साउथ में है, लेकिन वो एक ही नदी से पानी पी रहे हैं। तो ये कैसा पॉसिबल है कि they are facing each other, के उन दोनों का मुँह आमने सामने, यानी दोनों अलग-अलग किनारों पर खड़े होकर आमने सामने होकर पानी पी रहे हैं। क्वेश्चन नंबर टेन बच्चों गलत है आपकी बुक में, ये इसको काट दीजिए। Question number eleven, If your grandparents were celebrating their ruby wedding anniversary and you wanted to light a candle for each year, how many candles would you light? <clears throat> अगर आपके दादा दादा दादी वो रूबी वेडिंग एनिवर्सरी मना रहे हैं और आप चाहते हैं कि उनकी शादी के जितने साल हुए हैं उतनी ही कैंडल्स आप जलाएँ, तो आप कितनी कैंडल्स जलाएँगे? सीधा सीधा क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि रूबी वेडिंग एनिवर्सरी कितने साल में मनाई जाती है। वो है फोर्टी ईयर्स। जब चालीस साल हो जाए तो रूबी वेडिंग एनिवर्सरी मनाई जाती है। ट्वेंटी फाइव में सिल्वर होती है, फिफ्टी में गोल्डन होती है। Thank you.